अमित, मैंने ना अक्सर ऐसा देखा है कि बार-बार एक ही काम को करते रहते हैं तो एक आदत सी बन जाती है। मैं आपको एक किस्सा बताती हूँ। अ, मेरे एक कलीग हुआ करते थे। अ, एक बार मैं उनको देख रही थी तो वो टेबल पर ना जो भी चीज़ें थी उसको बार-बार ऑर्गेनाइज कर रहे थे। एक जगह से उठाकर साइड में रखा, फिर दोबारा वापस वहीं रखा। तो उस टाइम मुझे लगा कि शायद कुछ प्रॉब्लम है और मैंने उनसे वो बात भी की और उन्होंने उस चीज़ को एक्सेप्ट किया और कहा कि अ, मैं इसके लिए किसी साइकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करूँगा।
जी, साइकोलॉजिस्ट, Psychiatrist के पास ज़रूर जाएं अगर कोई मेंटल हेल्थ इशू है। आज हम फोकस कर रहे हैं OCD यानी Obsessive Compulsive Disorder पर, और इस विषय पर बातचीत के लिए हमारे साथ Dr. Priyanka Gautam मौजूद हैं। नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आप एक Psychiatrist हैं। तो डॉक्टर साहब, ये जो बात होती है कि आप ज़्यादा हाथ धो रहे हैं बार बार, या गाड़ी का लॉक आपने बंद किया है तो आपको डाउट रहता है बंद किया है कि नहीं किया है, गैस स्टोव बंद किया है कि नहीं किया है, ये तो हम सबके साथ होता है।
<laughs> बिल्कुल,
तो कब है कि हमें लगे कि हमें आपके पास आना है?
ये अच्छा सवाल है और काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि हमें ये बाउंड्री पता होनी चाहिए कि कहाँ ये चीज़ें जो रूटीन में हमारे साथ होती हैं वो एक बीमारी बन चुकी है। तो इसी को हम बोलते हैं, इस बीमारी को OCD, है ना। ये एक गंभीर रूप की मानसिक बीमारी है। नॉर्मली जैसे आपने बोला कि आ, कभी आपने चेक किया, एक बार चेक किया आपको तसल्ली हो गई, शायद दूसरी बार चेक किया आपको तसल्ली हो गई, लेकिन अगर इसी तरीके के विचार आपके मन में बार-बार आते रहें, आप कुछ भी काम कर रहे हैं, आप निकल गए हैं ऑफिस से, फिर भी आपके मन में ये विचार आ रहा है कि मैंने गैस खुला तो नहीं छोड़ दिया, घर में आग तो नहीं लग जाएगी, और आप आधे रास्ते से वापस जा रहे हैं। अब आपने चेक किया, फिर आप वापस बैठ गए, फिर से आपको जाना पड़ रहा है। आप इंक्रीजिंगली कितना टाइम उसमें स्पेंड करते जा रहे हैं और इसकी वजह से जब आपका काम सफ़र कर रहा है, है ना, आपकी सामाजिक ज़िंदगी, आपकी पारिवारिक ज़िंदगी सफ़र करने लग जाए, तब हम इसको OCD बोलते हैं, तब हम इसको एक बीमारी मानते हैं।
लेकिन डॉक्टर ये हो क्यों जाता है, क्या कारण रहता है?
OCD के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कई लोगों में ये जेनेटिक होता है, अनुवांशिक फैमिलीज़ में रन करता है, किसी को रहा है फैमिली में वो जीन्स हैं। तनाव के कारण हो सकता है, अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं, टेंशन में हैं। कुछ पर्सनैलिटीज़ होती हैं, कुछ ऐसे व्यक्तित्व होते हैं जिनमें इनके ज़्यादा चांसेस होते हैं, जैसे कि परफेक्शनिस्ट टाइप के लोग जो हर काम को एक पूर्णता से करना चाहते हैं ना, उन लोगों में इस बीमारी के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
तो क्या प्रिवेंटिव कुछ आप सेल्फ हेल्प टिप्स बताएंगे कि हम अपनी निजी ज़िंदगी में क्या अपनाएं ताकि हम OCD की तरफ ना जाएं?
देखो, OCD की तरफ ना जाएं पूरी तरह बचने के लिए तो मतलब मुझे लगता है कि ऐसा कोई श्योर शॉट रामबाण नहीं है, लेकिन हाँ बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि हम एंग्जाइटी डिसऑर्डर से बचने के लिए कर सकते हैं, अपने रूटीन लाइफ में कर सकते हैं, जिससे हमें स्ट्रेस कम रहे और इस बीमारी की ओर जाने से हम बच सकें। जैसे कि एक हेल्दी लाइफस्टाइल ना, जिसमें आपका संतुलित आहार, रोज़ाना एक एक्सरसाइज, जिससे नॉर्मली वो केमिकल्स दिमाग में रिलीज़ होते हैं जो आपके स्ट्रेस लेवल्स कम रखते हैं और एंग्जाइटी कम रखते हैं बेसिकली, है ना।
ओके
तो इन चीज़ों को जैसे रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेज हो गई, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज।
ओके। तो डॉक्टर साहब, जैसे OCD में दो कीवर्ड आ रहे हैं, ऑब्सेसिव और कंपल्सिव, इन दोनों को कैसे समझें?
जी, ऑब्सेसिव आया है ऑब्सेशन से। तो ऑब्सेशंस होते हैं ऐसे विचार या ऐसी तस्वीरें या कुछ उत्तेजनाएं जिनसे इंसान बार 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 परेशान हो रहा है। अब देखिए नॉर्मली क्या होता है हमारे विचारों में, हम क्या कर सकते हैं, हम एक जगह फोकस कर सकते हैं। मैं आपसे यहाँ बात कर रही हूँ, राइट। अगर मैं चाहूँ अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करना, मैं अपना फ़ोन खोलूँगी, मैं अपने विचारों को वहाँ डायरेक्ट कर सकती हूँ, राइट।
राइट,
फिर मैं फ़ोन बंद करके आपसे फिर से बात कर सकती हूँ। मेरा पूरा नियंत्रण है अपने विचारों के ऊपर, राइट।
ओके
OCD में ये नियंत्रण ख़त्म हो जाता है।
ओके।
मैं अगर कुछ भी देख रही हूँ, मोबाइल देख रही हूँ, आपसे बात कर रही हूँ, उदाहरण के लिए कि एक ख्याल मेरे मन में आया, मेरे हाथ गंदे हैं, ठीक है, गंदे हैं, जर्म्स लगे हैं, मैंने यहाँ टच कर दिया है और ये गंदे हैं, गंदे हैं। मैं आपसे बात करते हुए अनकंफर्टेबल हो रही हूँ, गंदे हैं, मुझे घबराहट बन रही है, मुझे पसीना आना शुरू हो गया, मेरे हाथ पैर कांपने शुरू हो गए हैं और ये एंग्जाइटी बढ़ती जाती है जब तक जब तक मैं इन हाथों को जाकर धोऊंगी नहीं।
तो ये मेरे जो डेली रूटीन का कार्य है, ये उस पर एक बाधा बन रहे हैं।
बिल्कुल, मैं आपको उदाहरण एक देती हूँ कि अब आप देखिए, एक घर में हाउस वाइफ हैं, ठीक है, अगर उनको ये विचार आ रहे हैं तो वो क्या करेंगी, सुबह उठेंगी, सबसे पहले हाथ धो रही हैं। अब उन्हें पता है बच्चों को स्कूल के लिए रेडी करना है, लेकिन उनके मन में विचार आ रहे हैं, वो बार बार हाथ ही धोने जाए जा रही हैं, जाए जा रही हैं, अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पा रही हैं, ठीक है, इतना साबुन, इतना पानी खर्च किया है, घर में जो है पानी नहीं है और लोगों को परेशानी हो रही है। वापस आ रहे हैं बच्चे स्कूल से, परिवार वाले वापस आ रहे हैं, उनको बोला जा रहा है आप कपड़े चेंज करो, आप कपड़े धुल कर आओ, आप बैठोगे नहीं, आप नहा कर आओ।
या, यानी आप आप अपने साथ साथ दूसरों को भी कहते हैं।
दूसरों को भी इन्वॉल्व आप अपने OCD में करने लगते हैं, तो इससे बहुत फ़र्क पड़ता है आपकी पर्सनल लाइफ पे, आपकी सामाजिक लाइफ पे। मतलब आपको लगता है कि क्या मैं पागल हो रही हूँ, इस तरीके के सवाल मन में आने लगते हैं कि मैं कर क्या रही हूँ, क्योंकि ये चीज़ें हमारे व्यक्तित्व से बहुत अलग होती हैं। हम पहले ऐसे नहीं थे, अब ऐसे हो गए हैं।
पर क्या ये एज फैक्टर भी इसमें इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है?
एज फैक्टर अगर हम देखें तो OCD का जो पीक होता है जनरली जो है वो ट्वेंटीज़ टू थर्टीज़, बीस से तीस साल की उम्र में उभरने लगता है, है ना।
ओके।
लेकिन कोविड नाइन्टीन के बाद से तो हमने देखा है कि छोटे-छोटे बच्चों में आठ साल नौ साल के बच्चों में भी OCD के सिम्टम्स नज़र आने लगे हैं।
अच्छा, तो डॉक्टर साहब, इतना तनाव तो हो नहीं सकता कारण आठ दस साल में, तो कोई और वजह भी रहती है फिर?
नहीं, आठ दस साल मैंने बोला ये जैसे कोविड वाला है, एक तो वही कि जेनेटिक्स अगर आपके अंदर है ऐसी जीन्स और आप ऐसे तनाव वाले माहौल में आ रहे हैं, ठीक है, या जैसा कोविड नाइन्टीन का माहौल था, हमारे चारों तरफ बहुत भय था, है ना, एक टेरर में हम जी रहे थे, आसपास जो है बहुत
ओके।
जी।
लोगों की स्थिति बहुत ख़राब थी, तो वो एक इतना ख़राब टाइम हम लोगों ने देखा है कि वो एक बहुत बड़ा तनाव था, बच्चों ने भी वही टाइम देखा है ना।
तो ये जिसको मान लो इस तरह के लक्षण दिखते हैं कि आप बार बार चीज़ कर रहे हैं, तो वो खुद आ रहे हैं आपके पास, कोई उन्हें और लेकर आता है?
हम्म, दोनों ही हैं। ज़्यादातर OCD के पेशेंट्स हमारे पास खुद आते हैं।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि वो इस चीज़ से खुद बहुत परेशान होते हैं, ये ख्याल बहुत अनचाहे होते हैं। फॉर एग्जांपल एक लेडी है, अगर उसको मन में ऐसे ख्याल आ रहे हैं कि मैं अपने बच्चे को उठाकर फेंक दूँ, है ना, इस तरीके के ख्याल अगर उसके मन में आ रहे हैं तो आप सोचिए कि उसे कितना, अपने आप से कितनी घृणा होगी उस टाइम पे, कितना उसके अंदर गिल्ट होगा कि मैंने ऐसा सोचा भी कैसे।
अच्छा जी।
और वो जब इन ख्यालों को रोकने की कोशिश कर रही है और उसके रिज़ल्ट में वो क्या करती है, अपने बच्चे को अलग कर देती है, उसका ध्यान रखना बंद कर देती है, लोगों को कहती है इसे मेरी नज़रों से दूर रखो, मैं इसका ख्याल नहीं रख पाऊँगी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आप उसके अंदर की वो समझ सकते हैं, पीड़ा समझ सकते हैं कि जी।
आपने ये जो अभी एग्जाम्पल दिया, तो अगर ट्रीटमेंट ना हुआ हो तो ट्रीटमेंट ना कराने के क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, कितना घातक साबित हो सकता है ये?
जी, OCD जो है बहुत कम ऐसा होता है आमतौर पर कि खुद से ठीक हो जाए। कुछ समय के लिए हो सकता है कि कुछ लक्षण चले गए, लेकिन अक्सर वो फिर से वापस आते हैं और अगर हम इलाज नहीं लेते हैं तो इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं बहुत बुरे भी हो सकते हैं।
तो डॉक्टर प्रियंका, इलाज क्या है फिर?
इलाज है हमारे पास दो तरीके का इलाज होता है, एक दवाइयाँ होती हैं, दूसरा थेरेपीज़ होती हैं। OCD में थेरेपीज़ भी बहुत कारगर हैं, बहुत सक्सेसफुल हैं और दवाइयाँ भी बहुत सक्सेसफुल हैं।
तो उदाहरण बताइए, जो कार्यक्रम देख रहे हैं और मान लो उन्हें इस लेवल ऑफ एंजाइटी है कि वो OCD की श्रेणी में भी आए, घर बैठे कुछ थेरेपी टिप्स।
हम्म हम्म देखिए, OCD की जो टेक्निकल थेरेपीज़ की अगर हम बात करते हैं तो उसके लिए तो उन्हें क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ेगा, जैसे कि CBT, cognitive behaviour therapy and exposure response therapy, है ना, exposure and response prevention therapy, right.
hmm, hmm.
घर पे वो क्या कर सकते हैं, सबसे पहले जो मैंने आपको बताया रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेज, जो आपके ओवरऑल एंग्जाइटी लेवल्स को कम करती है। एक सिंपल एक्सरसाइज है डीप ब्रीदिंग, हम सभी जानते हैं,
हम्म, हम्म।
यस,
है ना, कि हमें धीरे धीरे अंदर सांस खींचना है, रोकना है, छोड़ना है, है ना। लेकिन हमने देखा है रिसर्च में it is very effective exercise in controlling overall anxiety levels, बहुत कंट्रोल होते हैं, ठीक है।
okay,
दूसरी चीज़ें हो गई, जैसे अगर हम सिर्फ OCD की बात करते हैं, OCD पे फोकस करते हैं, तो अपने विचारों को हमें नोट करना है, ठीक है।
हम्म, हम्म।
अच्छा।
हम एक डायरी ले लें, हम उसमें जब भी हमें विचार आ रहे हैं हम उसमें नोट करें, हम कितना टाइम इन विचारों को लेकर जो हम कंपल्शंस में बिता रहे हैं, जो व्यवहार में हम बिता रहे हैं, जैसे गंदगी वाले ख्याल आए तो मैं कितना टाइम हाथ धोने में, कपड़े धोने में बिता रही हूँ, उसको मैं नोट करूँ तो मुझे समझ आएगा कि ये मेरे को किस हद तक जो है परेशान कर रही है।
जी। हम्म।
इन विचारों को हम अपने स्मार्टफोन्स में टेप कर सकते हैं। रोज़ाना थर्टी मिनट्स, फोर्टी फाइव मिनट्स मैं इन विचारों को सुनूँ तो इनकी धीरे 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 इंटेंसिटी कम होने लगती है, इनसे उठने वाली परेशानी धीरे धीरे कम होने लगती है।
जी। तो थेरेपी में जैसे आपने कहा, एक तो डीप ब्रीदिंग हम कर सकते हैं, दूसरा हम जर्नलिंग कर सकते हैं कि अपने विचारों को लिखें। दवाई जो आप देते हैं वो दवाई क्या एंटी डिप्रेसेंट है, एंटी एंजाइटी है? और कई बार ये भी होती है बात डॉक्टर प्रियंका कि मैंने एक बार कोई light anti anxiety anti depressant लिया, क्या मैं उस पर ताउम्र निर्भर रहूँगा फिर?
जी जी, ये जो है OCD के लिए जो दवाइयाँ होती हैं जनरली एंटी एंग्जाइटी मेडिकेशंस होती हैं, ठीक है। इन दवाइयों को जो है ऐसा नहीं है कि इनकी आदत पड़ जाती है, बट इन दवाइयों का कोर्स थोड़ा लंबा हम बोल सकते हैं कि होता है।
हम्म, हम्म।
हमारे दिमाग में छोटे छोटे केमिकल्स होते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर्स, जो इम्पॉर्टेंट एक न्यूरोट्रांसमीटर है सेरोटोनिन, राइट, उसकी लेवल्स कम हो जाते हैं, तो ये दवाइयाँ उसके लेवल्स जाकर बढ़ाती हैं ब्रेन में।
हम्म,
तो इन दवाइयों को काम करने में ही दो से तीन हफ्ते, महीना भर तक लग जाता है और OCD के सिम्टम्स में असर आते आते कई लोगों में दो महीने तीन महीने भी लग जाते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इन दवाइयों की आदत हो जाएगी, ये बीमारी ही इसी तरीके की है कि ये लंबी चलती है, है ना।
हम्म, हम्म।
तो जब भी हम दवाइयाँ बंद करते हैं, अगर हमने इलाज पूरा नहीं लिया है, बीच में बंद कर दिया है, तो वापस आने के चांसेस रहते हैं।
तो, तो बीच में बंद नहीं करनी है।
बीच में बंद नहीं करनी है, जैसे आपके Psychiatrist आपको बताएं वैसे ये दवाई कंटिन्यू करनी चाहिए।
हम्म। जी, तो इसको कंटिन्यू करना है, लेकिन अ, यहाँ पर बच्चों का जो केस आपने अ, बताया, अ, जो अ, हम सेल्फ केयर टिप्स हम अपना सकते हैं, वो बच्चों के लिए थोड़ा मुश्किल होगा करना, तो उसमें क्या कुछ अ, किया जा सकता है, फैमिली किस तरीके से हेल्पफुल हो सकती है उस केस में?
जी। देखिए, बच्चों को अगर OCD है घर में तो हम चाहेंगे सबसे पहले वो बच्चे को तो एक मेंटल हेल्थ फैसिलिटी में लेकर जाएं, ठीक है। बच्चों के साथ काम करना वैसे भी मुश्किल होता है, तो वो कोई प्रोफेशनल ही उनके साथ में काम करे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हम्म, हम्म।
घर के लोगों को चाहिए कि वो उनके जो बिहेवियर्स हैं उन पे बार-बार उनको टोके नहीं, आलोचना नहीं करें, ठीक है। वो भी ट्रीटमेंट में थेरेपी का पार्ट बने, है ना।
ओके।
जितना उनको बताया जाता है, जिस तरीके से बताया जाता है, वो बच्चे के साथ वैसे बिहेव करें, है ना।
हम्म, जी। जी।
उनको ये समझना पड़ेगा कि ये बच्चा जानबूझ के नहीं कर रहा है, है ना, ये उसकी प्रॉब्लम है, वो नहीं चाहता, वो
ओके। हम्म।
जी जी जी
खुद इस चीज़ से परेशान है।
तो क्या योग इसमें फ़ायदेमंद साबित हो सकता है?
योग बिल्कुल, योग आपको ओवरऑल तो रिलैक्स करता है, लेकिन हाँ, अगर मैं रिसर्च वाइज बोलूँ तो स्पेसिफिकली OCD के सिम्टम्स को टारगेट नहीं करेगा, बट अगर आप इसे रूटीन लाइफ में रखते हैं तो डेफिनेटली आपका तनाव कम रहता है और इस चीज़ की तरफ आप कम जाते हैं।
जी, क्योंकि जो आपने डीप ब्रीदिंग का उल्लेख किया वो भी योग का ही पार्ट है।
हाँ, वो भी योग का एक पार्ट है।
तो जैसा आपने कहा कि तनाव तो ज़िंदगी में है, इस आपाधापी में उसे हम मैनेज करेंगे तो हम मेंटली हेल्दी रहेंगे, और OCD से आज जब जानकारी बढ़ी है तो शायद इसको हम डील भी बेटर कर पाएंगे।
बिल्कुल
डॉक्टर प्रियंका, कार्यक्रम में आके इस विषय पर चर्चा करने के लिए आपका बहुत बहुत आभार।
बिल्कुल बिल्कुल।
Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you.